Hello friends, Master ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो चने की सब्ज़ी तो हर किसी को पसंद होती है, लेकिन आज हम ऐसे चने की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं जो कि खाने के बाद हर कोई पूछेगा कि आखिर इसमें चना कहाँ है। तो यहाँ मैंने चनों को रात भर पानी में भिगो लिया था। उसके बाद यहाँ पे जार में डाल दिया मैंने अदरक, हरी मिर्च, धनिया की पत्ती, साथ में डाल दिया है थोड़े से चनों को। और यहाँ हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इस चने को पीस लेंगे। बस हमको इतना ही पानी डालना है जिससे कि ये चने अच्छे से पिस जाएं। तो इसका बहुत ही फाइन सा आपको पेस्ट बना लेना है। बाकी चनों को भी थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हम इसी तरीके से पीस लेंगे। और यहाँ मैंने डाल दिया है नमक, और नमक डाल करके स्पैचुला से हम बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा पेस्ट हो चुका है रेडी। अब मैंने यहाँ ले लिया है एक बड़ी वाली थाली और इसको हम थोड़ा सा ऑयल डाल के ग्रीस कर लेंगे। आपको बहुत अच्छे से ग्रीस करना है ताकि ये जो मिक्सचर हम डाल रहे हैं इसके ऊपर ये बिल्कुल भी चिपके ना। तो यहाँ हमने डाल दिया है सारा मिक्सचर और इसको इक्वली इसके ऊपर स्प्रेड कर दिया है। ये देखिए, आप किसी भी करछी की मदद से, चम्मच की मदद से आप इसको स्प्रेड कर लेंगे। और यहाँ मैंने पानी थोड़ा सा गर्म कर लिया था, उसके ऊपर इसको स्टीम होने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए रख दिया है ढक करके। आप इसको मीडियम फ्लेम पे करेंगे। जब भी ये पक जाएगा आप इसको हाथ से छू के देखें कि अगर ये आपके हाथ में नहीं लग रहा है, it means कि ये पक चुका है। तो अब हम इसको अलग रख लेंगे ठंडा होने के लिए। फिर इसकी बर्फ़ी काट करके इसको फ्राई कर लेंगे। मैंने इसकी बर्फ़ी कट करते हुए भी शूट किया था, बट पता नहीं वो कहाँ चला गया। तो आप प्लीज़ मैं जो बता रही हूँ उसको फॉलो कर लेना। तो यहाँ आपका जो भी शेप दिल करे आप उस तरीके से काट लेना और सारी बर्फ़ियों को इसी तरीके से फ्राई करके, गोल्डन फ्राई करके निकाल लेना। आप इस तरीके से इसके पकौड़े बना के भी खा सकते हैं, ये बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए हम इसके मसाले तैयार करते हैं। तो यहाँ मैंने ले लिया है सरसों तेल, साथ में डाल दिया है जीरा, और यहाँ पे मैंने 3 प्याज को पीस के डाल दिया था साथ में। अब इसमें डाल दिया है नमक और इसके साथ हम डाल देंगे कुछ मसाले, जिसमें मैंने सबसे पहले डाला है धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, और इसके साथ डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला, और साथ में हमको डाल देना है कस्तूरी मेथी। और मसालों की हम बहुत ही अच्छे से भुनाई करेंगे। 4 से 5 मिनट तक हम इन मसालों को मीडियम फ्लेम पे भुनेंगे। उसके बाद हम इसमें 2 टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे। आप चाहें तो टमाटर फाइन चॉप करके भी डाल सकते हैं। इसके बाद मसाले को आपको एकदम मीडियम फ्लेम पे भुनना है। तब तक भुनेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल ना निकल आए। तो यहाँ ये देखिए, ये हमारे मसाले ऑलमोस्ट भुन चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी।
और पानी डाल करके इसको बहुत ही अच्छे से पानी में मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम इसमें और पानी ऐड करेंगे। एक बार में हमको ज़्यादा पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है, क्योंकि नहीं तो फिर मसाले अच्छे से मिक्स नहीं होते हैं। और जब ये एक बॉयल आ जाए तो आप इसमें इन बर्फ़ियों को डाल देंगे। और ये देखिए, ये हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। आप इसको पराठे, चावल, रोटी किसी भी चीज़ के साथ खाएं और बताएं कि ये चने की सब्ज़ी है। कोई भी बिलीव ही नहीं करेगा कि आपने चने की सब्ज़ी बनाई है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अलग सा स्वाद है इसका। तो इस बार इस चने की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करना और पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी ये सब्ज़ी कैसी बनी थी। Thank you for watching.